मेरे भाई और दोस्तों मैं भारतिजानता पार्टी के एक छोटा सिकार करता उत्तर परदेश किनिवासी परियागराश शेहर का हूं हमने भारतिजोन पार्टी जॉइन की हमने काम देखा हमारे देश के लिए अपना पूरा जीवन समरपित कर दिया और देश के विकास के लिए अपना तनमंधन सब लगा दिया मैं आपको उसके बारे में कुछ कहना चाहता हूँ और तमाम पार्टियां जो एक जुट हो गई हैं खिलाप में जो चाहती हैं कि हम भारतियन्ता पार्टी की विजयरत को रोक सकेंगे तो ऐसा मुमकिन नहीं है बलके ना मुमकिन है और भारतियन्ता पार्टी लोकसभा चुनाओं में 400 सीटों से ज्यादा चुनाओं जीत के आ रही है और देश की 140 करोल की जंता ने उन्हें आशिरवाद दे दिया है और देश जो है फिर से तीसरी बार मोधी सरकार बनने के लिए तात्पर है और 2024 पे लोकसभा चुनाओं का जो इलक्षन है वो भारी मतों से उत्तरपरदेश पे 80 के 80 लोकसभा सीटों को हम जीतने जा रहे हैं मैंने एक छोटा सा गीत इसी पे बनाया हुआ है मैं विपच्च को कहना चाहता हूँ उस गीत के जरिये के आप उसको समझो आप विखर चुके हो आपकी ताकत खतम हो चुकी है विपच्च्च की लेकिन वो सिर्फ एक ड्रामा क्रियेट कर रहे हैं के हम बहुत सी पार्टिया चोटी चोटी हमाए साथ हैं जबकि ऐसा कुछ नहीं है जनता आप से खिसक चुकी है जनता भारतियंता पार्टी के साथ है लेहाजा चार सो सीटों से ज्यादा भारतियंता पार्टी चुनाओ जीतने जा रही है और मैंने चोटा सगीत जो लिखा है मैं उसको पढ़ता हूँ कि राहुल जी अखलेश जी जो साथ मिलके सोच रहे हैं कि हम भारतियंता पार्टी का रत विजयी रत रोक लेंगे ऐसा मुम्किम नहीं है राहुल जी रोको लाख मगर मोदी जी नहीं रुक पाएंगे अखलेश जी रोको लाख मगर योगी जी नहीं रुक पाएंगे राहुल जी रोको लाख मगर मोदी जी नहीं रुक पाएंगे अखलेश जी रोको लाख मगर योगी जी नहीं रुक पाएंगे जब से मोदी जी आए हैं तब से अच्छे दिन आए हैं सबका साथ सबका विकास सबका साथ सबका विकास मोदी जी ही कर पाएंगे राहुल जी रोको लाख मगर मोदी जी नहीं रुक पाएंगे जनताने अब ये ठाना है बस मोदी जी को लाना है अब की बाहर चार सो पार अब की बाहर चार सो पार सीटे आने वाली है राहुल जी रोको लाख मगर मोदी जी नहीं रुक पाएंगे अखले जी रोको लाख मगर योगी जी नहीं रुक पाएंगे देश को नहीं पहचान दिलाएं जब से मोदी जी आएं हैं सब का साथ सब का विकास मोदी जी ही कर पाएंगे राहुल जी रोको लाख मगर मोदी जी नहीं रुक पाएंगे चोदा में हम अब चोदा में आएंगे चोबिस में भी आएंगे चोदा में हम आएंगे चोबिस में फिर आएंगे अब की बाहर चार सौपाण सीटे आने वाली हैं राहुल जी रोको लाख मगर मोदी जी नहीं रुक पाएंगे आपकी बार 400 सीटों से ज़्यादा चुनाव भारती जनता पार्टी सीटे लाने वाली है ये तैय है और 2024 का चुनाव 4 जून को आप देख लीजेगा कि भारती जनता पार्टी एक इतिहास जीत दर्ज करेगी धन्यवाद